नमस्कार, ENT Samaadhaan में आप सभी को फिर से हार्दिक स्वागत है। मैं हूं Dr. Jego Ori from Arunachal Pradesh, India. आज हम बात करेंगे COVID vaccine का साइड इफेक्ट। आपने मीडिया में देखे होंगे हमारा भारत में 3,352 vaccine Sessions किया गया है ये लास्ट सैटरडे को, और उसमें से आप देखे होंगे मीडिया में 51 केसेस दिल्ली में Adverse Event रिपोर्ट किया गया है, उसमें से एक का एडमिट हुआ है। और Maharastra, West Bengal वगैरह में 14 केसेस रिपोर्ट किया गया है। हमारा स्टेट में हम Arunachal प्रदेश में 829 हेल्थ वर्कर्स को vaccine दिया गया है, उसमें से एक का रिपोर्ट किया गया है Adverse Event, वो भी माइनर टाइप का इवेंट है, जैसे कुछ रैशेस हुआ था। लेकिन अभी मीडिया में या फिर हमारा जो सोशल मीडिया में जो चल रही है कि COVID vaccine का इस तरह से साइड इफेक्ट हो सकता है या नहीं हो सकता है, इसलिए आज हम बात करेंगे वाकई में COVID vaccine का क्या-क्या एडवर्स इफेक्ट हो सकता है और ये एडवर्स इफेक्ट को हम किस तरह से प्रिवेंट किया जा सकता है। लोगों का एक एप्रीहेंशन है कि ये जो vaccine जो हमें जो दिया जा रहा है वाकई में सेफ्टी है क्या नहीं है, ट्रायल्स वगैरह क्या है कि नहीं क्या। इसलिए आज हम देखते हैं ट्रायल्स का कुछ स्टेजेस होता है जो India में किया गया है। सबसे पहले Pre-clinical, Pre-clinical means जो vaccine को laboratory में सबसे पहले डेवलप्ड किया जाता है। उसके बाद Phase 1 क्लिनिकल ट्रायल्स होता है जिसमें 8 से 10 पार्टिसिपेंट्स होता है। उसमें vaccine को सेफ्टी मेजर्स को देखने के लिए इंजेक्शन को दे के देखता है। अगर उसमें कुछ सेफ्टी रिएक्शन वगैरह नहीं है तो फिर Phase 2 क्लिनिकल ट्रायल में जाते हैं। उसमें 50 टू 100 पार्टिसिपेंट्स होता है। उसमें हम vaccine को देकर एंटीबॉडी फॉर्मेशन हुआ है कि नहीं हुआ वो देखते हैं। उसके बाद लास्ट में Phase 3 क्लिनिकल ट्रायल्स, इसमें 30,000 टू 50,000 पार्टिसिपेंट्स होता है। इसमें हम लोग जो vaccine जो हम हमें जो मिल रहा है उसको ही हम एसेस करके देखता है वाकई में कितना एंटीबॉडी फॉर्मेशन हुआ है, सेफ्टी लेवल को देखकर, और कितना अमाउंट में, सफिशिएंट अमाउंट में जो प्रोटेक्शन लेवल है उसको एस्टिमेट करता है। और लोगों का एक एप्रीहेंशन ये भी है कि इतना जल्दी में vaccine बनाया गया है, वाकई में शॉर्टकट वे में बनाया है कि नहीं हुआ, ये भी एक क्वेश्चन है। लेकिन ये vaccine जो है RNA और डीएनए vaccine का होता है, और ये RNA डीएनए vaccine में क्या होता है कि उसमें कल्चर करने का जरूरत नहीं होता है, उसके लिए फर्मेंटेशंस वगैरह करने का जरूरत नहीं होता है, सिंथेटिक प्रोसेस में ही बना जा, बनाया जाता है। तो इसलिए हमारा अभी का युग में जल्दी जल्दी ही बन पाता है। ये जो vaccine रिएक्शन जो हो रहा है, एडवर्स इफेक्ट जो है, उसका कारण क्या है? सबसे पहले ये एक vaccine का जो प्रोडक्ट रिलेटेड हो सकता है, जैसे उसमें जो कुछ कुछ चीज़ें जो यूज़ करते हैं, प्रॉपर्टीज़ जो यूज़ करते हैं, वो आदमी को मैचिंग नहीं हो सकता है, उसका साथ में वो रिएक्ट हो सकता है। उसके बाद जो vaccine का जो क्वालिटी है, क्वालिटी रिलेटेड डिफेक्ट हो सकता है, क्वालिटी मेंटेन नहीं किया गया है जिसका कारण से रिएक्शन हो सकता है। उसके बाद एक है एडमिनिस्ट्रेशन डिवाइस, जो हमारा जैसे बॉटल वगैरह दिया गया है, वाइल्स वगैरह या फिर उसमें जो रिएजेंट वगैरह जो दिया गया है उसमें क्वालिटी नहीं है, उसका वजह से भी रिएक्शन हो सकता है। और एक है इनअप्रोप्रिएट हैंडलिंग, जैसे जब इंजेक्शन जब दे रहा होता है या फिर उसमें प्रिकॉशंस नहीं लिया गया है या फिर उसको ट्रांसपोर्टेशन वगैरह में अच्छी तरह से जो गाइडलाइन का मुताबिक हैंडलिंग नहीं किया गया है, जिसका वजह से कुछ डिफेक्ट हो गया है, तब भी रिएक्शन वगैरह हो सकता है। उसके बाद immunization एंजाइटी रिलेटेड रिएक्शंस, जैसे सोशल मीडिया वगैरह में देखें या फिर मीडिया में जो रिपोर्ट जो हो रही है उसको देखकर एक एंजाइटी बन जाता है कि एक टेंशन बन जाता है कि मेरे को भी इस तरह से होगा या नहीं होगा, तो उसमें भी आपको ज़्यादा मतलब एंजाइटी होने से रिएक्शन या फिर कुछ Adverse Event हो सकता है। उसके बाद फिर कोइंसिडेंटल, जैसे आपका कुछ बीमार है, ठीक आप इंजेक्शन का देने का टाइम में वो बीमार निकल गया है, तो ऐसे होके वो COVID vaccine का एडवर्स इफेक्ट नहीं है, लेकिन आपका अपना जो बीमार है वो निकल गया है, तो इस तरह से भी रिएक्शंस हो सकता है। आप देखते हैं आ, हमारा जो COVID vaccine का क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, उसको हम लोग बोलता है Adverse Event following immunization. और हम इसको तीन भाग में डिवाइड किया गया है। एक है माइनर, उसके बाद सीवियर, उसके बाद सीरियस। माइनर में क्या होता है कि इंजेक्शन देने के बाद वो कोविड में नहीं है, एनी इंजेक्शन जैसे कि रुबेला वगैरह हो सकता है, टिटनस वगैरह हो सकता है, यहाँ पे देंगे मसल में तो पेन होंगे। अभी मेरा भी थोड़ा सा पेन हो रहा है, हालांकि ये जो सूजन वगैरह जो है वो अपने आप ठीक हो जाता है। उसके बाद किसी को फीवर हो सकता है और इरिटेबिलिटी हो सकता है और मिलेज हो सकता है, बदन अच्छा नहीं लगना, फीवर जैसा महसूस होना, बदन थोड़ा बॉडी एक वगैरह हो सकता है, लेकिन वो है अपने आप ठीक हो जाता है। उसके बाद सीवियर फॉर्म, सीवियर फॉर्म में हॉस्पिटलाइज नहीं होगा, लेकिन आपको डिसेबलिंग होगा, मीन्स अपना जो रूटीन वर्क में आपको हम्पर्ड होगा। जैसे आपको फीवर जो है बहुत हाई हो सकता है, मोर देन 102 फ़ारेनहाइट हो सकता है। उसके बाद आपको हाइपोटोनिक हाइपो रेस्पॉन्सिव एपिसोड होता है, जैसे मसल वगैरह लोग आपको बहुत सा लूज हो रहा है, आपको बहुत वीकनेस महसूस हो रहा है, तो इस तरह से, और इन्फेक्शन हो गया है, सेप्सिस वगैरह यहाँ जहाँ पे इंजेक्शन दिया था, तो वो सब आपको हॉस्पिटलाइज करने का ज़रूरत नहीं है, फिर भी उसको हम लोग सीवियर कैटेगरी में रखते हैं। उसके बाद फिर है सीरियस फॉर्म। सीरियस फॉर्म में तो आपको हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है। इसमें आपको एनाफिलेक्टिक शॉक हो सकता है, जैसे आप इंजेक्शन देने का साथ साथ आपको रिएक्शन हो गया बॉडी में, पल्पिटेशन, आपको सांस लेने में दिक्कत हो सकता है, जैसे उसमें जो क्लस्टर ऑफ डिसेबिलिटी होता है उसमें फेशियल पैरालिसिस वगैरह हो सकता है। तो वो सबको हम लोग वो यूजुअली क्लस्टर में रिपोर्ट करता है, ग्रुप में, उसमें हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है, आईसीयू वगैरह में हम लोग उसको मॉनिटर करना पड़ता है। हालांकि अब तक हमारा इसमें डेथ भी हो सकता है, fatal भी होता है, लेकिन अब तक लकीली हमारा भारत में fatal केसेस रिपोर्ट नहीं किया गया है और इस तरह से जो आईसीयू एडमिशन वगैरह भी बहुत कम ही रिपोर्ट किया गया है। अगर किसी को Adverse Event हो गया है immunization के बाद, क्या क्या करना चाहिए? सबसे पहले आपको बिल्कुल पैनिक नहीं होना है, क्योंकि जो टीम है डॉक्टर्स का, नर्स का, जो जिसको ट्रेन किया गया है वो ऑन the spot available होता है। अगर आपको माइनर रिएक्शन वगैरह हुआ है, जैसे फीवर हुआ या पेन हुआ, वो सेल्फ लिमिटिंग होता है, उसके लिए आपको कुछ करना नहीं है। टू टू थ्री डेज में वो अपने आप ठीक हो जाता है। अगर आपको थोड़ा सा तकलीफ ज़्यादा हो रही है तो आप पैरासीटामोल वगैरह ले सकते हैं, फीवर है तो फोर आवरली आपको ले सकता है। उसके बाद अगर आपको थोड़ा सा सीवियर फॉर्म में जब हो रहा है, जैसे कि आपको सांस लेने में दिक्कत हो रहा है या फिर एनाफिलेक्टिक रिएक्शन बोलता है जो देने का साथ साथ आपको बदन बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, पल्पिटेशन वगैरह हो रहा है, तो आपको हम लोग डॉक्टर लोग एड्रेनलिन वगैरह, हाइड्रोकोर्टिसोन वगैरह सब तैयार करके रखता है, उसके बाद दे देता है। उसके बाद अगर वो आउटस्कर्ट में है जहाँ पे आईसीयू फैसिलिटी वगैरह नहीं है, तो फिर उसको रेफरल मैकेनिज्म है, जो वैक्सीनेटर का जो टीम है वो एम्बुलेंस में अरेंज करके आपको सेफली इवाकुएशन करेंगे। तो इस तरह से हम लोग का जो जितना भी रेफरल मैकेनिज्म है या ट्रीटमेंट का जो टीम है तैयार रहता है, इसलिए घबराने का कोई बात नहीं है। COVID vaccine का जो साइड इफेक्ट है, Adverse Event को हम किस तरह से प्रिवेंट कर सकता है या मिनिमाइज कर सकता है, उसके लिए क्लीन वर्क प्लेस, जो वैक्सीनेटर का हाथ जो है वो हैंड हाइजीन होना बहुत ज़रूरी है, और साथ में जो सिरिंजेस जो इंजेक्शन के लिए यूज़ करते हैं वो है स्टेराइल होना है। Vaccine वाइल और जो डाइलुएंट है जो vaccine में जो मिला के देते हैं वो भी स्टेराइल होना है, और ये इंजेक्शन साइट जो है वो एसेप्टिक मेजर्स को अच्छी तरह से क्लीन करना है। उसके बाद जो सर्फ ऑब्जेक्ट है, जैसे आ, उसको खोलने का जो होता है या फिर इंजेक्शन का जो नीडल है उसको अच्छी तरह से हैंडल करना है, और जितना भी जो सामान यूज़ कर रहे हैं उसका डिस्पोज जो है वेस्ट मैनेजमेंट का जो गाइडलाइन का हिसाब से डिस्पोज करना है, जहाँ तहाँ फेंक के नहीं रखना है। ऐसा होने से सेप्सिस वगैरह, इन्फेक्शन वगैरह हो सकता है। और सेकंड है जो immunization रिलेटेड एंजाइटी, जो लोगों का जो डर है उसको कम करना है, उसके लिए आपको इंफॉर्मेशन, एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन ये लोगों को बताना है। उसके बाद आपका जो इंजेक्शन के बाद थर्टी मिनट्स ऑब्जर्वेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कंपलसरी आप अगर आपको कोई इमरजेंसी हो या फिर आपको कुछ काम हो, फिर भी आप वैक्सीनेशन देने का साथ साथ नहीं जाना है। एटलीस्ट फॉर थर्टी मिनट्स आपको ऑब्जर्वेशन रूम में बैठना है। उसके लिए जगह आइडेंटिफाई करके रखा हुआ होता है वैक्सीनेशन साइट में। तो इस तरह से हम अपना जो प्रिवेंटिव मेजर्स है उसको ले सकता है। उसके बाद जो हमारा गाइडलाइन का हिसाब से एक्यूट इवेंट फॉलोइंग immunization का एक किट होता है, यानी कि एक बॉक्स होता है जिसमें हमको कंपलसरी इंश्योर करना है कि वो अवेलेबल हो। जैसे कि injection adrenaline one is to one thousand ratio में होता है। उसके बाद कम से कम तीन रखना है। उसके बाद हाइड्रोकोर्टिसोन इंजेक्शन जब सांस लेने में दिक्कत होता है उसको देना पड़ता है। उसके बाद रिंगर लैक्टेट और या नॉर्मल सलाइन वगैरह रखना है, फाइव परसेंट डेक्सट्रोज भी रखना है। उसके बाद ड्रिप सेट रखना है, स्कल्प बिन जो छोटा बच्चा को आईवी लाइन देता है वो सब रखना है। उसके बाद डिस्पोजेबल सीरिंज रखना है फाइव एम एल का। उसके बाद ट्वेंटी फोर या ट्वेंटी फाइव गोज का नीडल जो रखना है और केस रिपोर्टिंग फॉर्मेट आपको रखना है और इन केस कुछ Adverse Event हुआ तो उसको रिपोर्ट करना होता है। उसके बाद जो आउटरीच एरिया में जहाँ पे मेडिकल एक्सेस थोड़ा कम है उसमें एनाफिलैक्टिक जो किट होता है वो कंपलसरी रखना है। जो रिएक्शन होने से जो देना है वो सब इंजेक्शन कंपलसरी रखना है। So friends, bottom line is safety precautions, ये बहुत ज़रूरी है, जैसे इन्फेक्शन प्रिवेंशन, उसके बाद सेफ इंजेक्शन प्रैक्टिस, उसके बाद सेफ वेस्ट डिस्पोजल और साथ साथ में आपका जो Adverse Event का जो सर्वेलेंस सिस्टम है वो बहुत स्ट्रांग होना है और साथ में जो रेफरल मैकेनिज्म है उसको भी स्मूथली तैयार करके रखना है। So friends, if you like our video, you can subscribe to our channel. Please press subscribe button ताकि आपको इस तरह से वीडियो मिलते रहे। Till our next video on COVID education, stay safe. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you.